नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Kuch Baate Waate में स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो का जो टाइटल है वो है akhilesh yadav अगर यूपी का चुनाव नहीं जीत पाए तो भारत का जो लोकतंत्र है वो खतरे में पड़ जाएगा। और ये ये जो स्टेटमेंट है ये akhilesh yadav की तरफ से आया है। और ऐसा कुछ नहीं हुआ कि बहुत ज़्यादा कुछ हो गया है या फिर इलेक्शंस के रिजल्ट आ गए हैं, सिर्फ exit poll आए हैं और लगभग तीन, चार से पांच एग्जिट पोल्स आए हैं और लगभग सभी का देखा जाए तो बीजेपी आराम से बहुमत की सरकार बन रही है और योगी वापस फिर से आ रहे हैं। और ये बौखलाहट कहीं ना कहीं ये दिखाती है कि वो पहले से ही हार मान चुके हैं और हार मानने के बाद अभी उनको अपना एक फेस सेविंग चाहिए, भाई अपनी इज्जत बचाएं, कैसे बचाएं, तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए सबसे जो ज़रूरी है और वो ये है कि ईवीएम को गाली दे लो, ठीक है। और ईवीएम को गाली देना बड़ा मस्त है। अगर आप आपकी सरकार बन रही है तो ईवीएम एकदम चकाचक काम कर रहे हैं, भारत का इलेक्शन कमीशन सबसे अच्छा है, सबसे सुंदर है, बहुत ही तगड़ा है, ठीक है। और ये मैं ऐसा नहीं इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि अक्सर दूसरी जगहों पे देखा गया है, ठीक है। ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर एक पार्टी जीतती है, तो मान लीजिए अगर आप, अ, टीएमसी जीती तो वो कहेगी कि वो कुछ नहीं कहती है, ठीक है। लेकिन अगर वो हार जाती तो वो सबसे पहले रोना चालू कर देती हैं कि बहुत परेशानी हो गए, बीजेपी वाले ने सब चोरी कर लिया, ठीक है। और ये इस बार भी akhilesh yadav सेम चीज कर रहे हैं। और अगर ये कर रहे हैं तो इसके पीछे कुछ कुछ कारण भी है। और अगर आ, लोगों ने उनको वोट नहीं दिया है उसके पीछे भी कारण है। उसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये है कि ये, अ, akhilesh yadav वो तभी एक्टिव होते हैं जब इलेक्शंस आ रहे होते हैं, ठीक है। इलेक्शन से पहले उन्हें जनता से कोई सरोकार नहीं होता है, ठीक है, ना ही किसी भी तरह का, आप उनको लगभग आप मेरे ख्याल से आप भूल ही जाएंगे कोई समाजवादी पार्टी का कोई नेता भी है, ठीक है। और जिस तरह से उन्होंने, अ, इस बार का कैंपेन चलाया, वो कैंपल, कैंपेन काफी नकारात्मक रहा। उन्होंने कुछ ऐसा नहीं प्रस्तुत किया जिससे कि लोग कहे कि हाँ भाई आप योगी से अच्छी सरकार बना सकते हैं। आपको एक अल्टरनेटिव देना है, और वो भी अल्टरनेटिव आप किसके खिलाफ देना है, एक ऐसी सरकार जिसके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी बहुत ही कम है, ठीक है। दूसरा, उन्होंने जो पहले की जिस जिस तरह से राजनीति चलती थी यूपी में, इस बार भी उसी तरह से उन्होंने चलाने का प्रयत्न किया। और वो क्या था भाई, हिंदुओं को बांट दो जातियों में, ब्राह्मण, ठाकुर, वैश्य, ठीक है, बनिया, कुर्मी, राजभर, इन सब में बांट दो, ठीक है। और उसके बाद उन्हें और मुस्लिमों को इतना डरा दो, ठीक है, कि भाई वो किसी और के पास जाए ही ना। और उन्हें एक उन्हें लगता है कि यादव समुदाय जो एक है, ठीक है, यादव हिंदू जो है उनको वोट देंगे, ठीक है, तो वो आराम से सरकार बना लेंगे। लेकिन इस बार क्या हुआ है कि अगर आप मोदी आप अगर योगी जी की सरकार देखें तो कुछ चीज़ों पे बहुत ही कमाल का काम उन्होंने किया था। वो एक तो यह था कि भाई सबसे बड़ा जो था लॉ एंड ऑर्डर का उन्होंने काम किया। दूसरा क्या कि गरीबों को आवाज़ देने का काम किया, ठीक है। तो और भी काफ़ी सारी चीज़ें मोदी सरकार की भी काफ़ी सारी स्कीम्स थी, उन सबको भी काफ़ी अच्छे से इम्प्लीमेंट किया, ठीक है। तो उसके वजह से एक ऐसा जो क्या कहें, जो वोटर जो था और क्या बोलते हैं जातियों में जो बटा हुआ वोटर था, वो एक ऐसा वोटर बन गया योगी का, जिसे कि जाति से मतलब नहीं है, है। वो ये देख रहा है कि योगी ने मेरे लिए काम किया है, ठीक है, और अगर कोई मेरे लिए काम कर रहा है तो मैं उसको क्यों वोट ना दूं, ठीक है। तो जाति अपने जगह पे है, ठीक है, और akhilesh yadav और या फिर जो भी दूसरी पार्टियां भी हैं, ठीक है, उन्होंने भरपूर तरीके से वो किया। लेकिन एक यहाँ पे खाली फर्क ये हो गया कि पहले जो जिस तरह से इलेक्शंस या फिर वोट्स चलते थे, वो था कि हिंदुओं को बांट दो, ठीक है, और काम करो चाहे ना करो, जब बटा हुआ है वोटर ही तो कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं कर सकता है, ठीक है। इस बार ये नहीं हुआ। इस बार एक ऐसा कैटेगरी बन गया जो कि जो कि क्या बोलते हैं, मोदी की जो स्कीम्स थी, सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम्स या फिर जो स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम्स थी, उससे उन्होंने भरपूर फायदा उठाया। चाहे वो कोरोना के पीरियड का हो, चाहे उन्हें गैस मिला हो, बैंक अकाउंट खुले, चाहे उन्हें घर मिला, ये सब सारी चीज़ों से एक ऐसा वर्ग बन गया जो कि मोदी के पीछे और योगी के पीछे बड़े डट के खड़ा हो गया है। और इसमें कहीं ना कहीं जो आ, पुराने तरीके से जो पॉलिटिक्स चलती थी वो कहीं ना कहीं फेल होते हुए दिख रही है। और यही कारण है कि जो जिस तरह से वो अपना क्या बोलते हैं आ, ये चुनाव जीतना चाहते थे, ठीक है, तो उसमें वो सक्सेसफुल नहीं हो रहे हैं। और ये भी एक बहुत बड़ा आ, कारण मुझे लग रहा है। और अगर ये भी मैं जैसे पहले भी कह रहा था कि वो सिर्फ चुनाव के समय में ही दिखते हैं, उसके अलावा जनता किस तरह से रह रही है, उन्हें किसी किसी तरह की सहायता है। फिर एक कहा जाता है एक राजनेता जो होता है वो अपने हरदम अपने लोगों के बीच में रहता है, लेकिन ये चीज कहीं ना कहीं akhilesh yadav या फिर उनके पार्टी के नेताओं से कंप्लीटली नहीं थी, चाहे वो कोरोना का टाइम हो, चाहे कोई भी दूसरा कोई भी चीज समय हो, वो कहीं दिखे नहीं, ठीक है। वो अक्सर या तो कहीं आउट ऑफ इंडिया में घूमते रहते थे या फिर घर पे भी रहते थे। तो अब कोई ज़्यादा किसी टाइप का रैली या फिर किसी टाइप का आंदोलन या फिर लोगों की जो परेशानियां है उसको उठ, उसको उठाने का, इस टाइप से कहीं पे भी वो लगभग लगभग दिखे नहीं इन चार पांच सालों में। तो लोगों ने ये चीज़ भी देखा, उन्होंने देखा कि भाई योगी काम कर रहा है। तो बेसिकली इस बार जो योगी का जो योगी सरकार वापस आ रही है वो इसलिए वापस आ रही है क्योंकि वो काम कर रही है, लोग देख रहे हैं, उनको उस उन उन कार्यों का फायदा हो रहा है, तो इसलिए योगी सरकार दोबारा आ रही है और कोई कारण नहीं है। और जिस तरह से लोकतंत्र खतरे में पड़ जाए पड़ जाएगा और दुनिया भर की फालतू की चीजें, ईवीएम खराब है वगैरह वगैरह, वो बकवास है, ठीक है। और मैं तो ये कहूँगा कि भाई अखिलेश जी दो क्या बोलते हैं, सत्ताईस की तैयारियां करना चालू कर दीजिए। चौबीस वो तो काफ़ी कम समय है, उसमें आप मुझे नहीं लगता कुछ ऐसा आप तीर मार पाएंगे, लेकिन हाँ सत्ताईस की तैयारियां चालू कीजिए और तब तक आप आराम से छुट्टियां मनाइए और उसके बाद आइए, अच्छे से लड़िए। शायद 2027 में अगर योगी जी कुछ गलतियां करें, अगर या फिर ठीक से काम ना करें या फिर उनमें काफ़ी घमंड आ जाए कि वो बहुत बड़े नेता बन गए हैं, तो ज़रूर आपको मौका मिलेगा। ये देश की जनता है जो कि इंदिरा गांधी को हरा के एक नई पार्टी की सरकार बनवा सकती है, ठीक है ना। या फिर अटल बिहारी वाजपेयी जो कि इंडिया शाइनिंग कर रहे थे और चुनाव के समय वो उनको वोट नहीं मिले, ठीक है। तो 27 का समय मेरे ख्याल से 4-5 साल का समय आपके लिए बहुत ही उत्तम रहेगा। अच्छे से तैयारी कीजिए एग्ज़ाम की। आ, ऐसा नहीं कि भाई लास्ट के आ, क्या बोलते हैं एग्ज़ाम एग्ज़ाम आने से पहले दो दिन पहले आप एक कुंजी खरीद ले और कुंजी को पढ़ के आप एग्ज़ाम देने का तैयारी करें। तो मुझे नहीं लगता कि आप पॉलिटिक्स में या फिर जो वोटर्स के सामने पास भी हो पाएंगे। तो मेरा तो खाली यही कहना है, अच्छे से काम कीजिए, काम नहीं करेंगे तो आपको वोट नहीं मिलेंगे। और ये मुझे लगता है कि पिछले कुछ सालों में ये काफ़ी इंडियन वोटर काफ़ी सोच समझ के जिस पार्टी को देता है उसको छप्पड़ फाड़ के देता है, ठीक है। और जिसको नहीं देता है वो उसको एकदम उठा के पटक ही देता है। चाहे वो आप कांग्रेस देख लें, चाहे वो समाजवादी पार्टी ही देख लें, 2017 में जिस तरह से उनको उठा के बाहर फेंका सरकार से, और और जिस तरह से बीजेपी को 303 सीटें दी, ये अपने आप में काफ़ी मायने रखता है, ठीक है। तो आ, मैं तो यही कहूँगा, चलिए अब 2027 में भेंट हुई अखिलेश जी से। तब तक के लिए दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें और कमेंट जरूर करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। और थोड़ा अच्छा लगे तो लाइक का बटन नीचे है, उसको एक नीचे से राहुल गांधी की तरह लगा दीजिएगा। तो दोस्तों, आप लोगों से मिलके बहुत अच्छा लगा, फिर मिलते हैं। धन्यवाद दोस्तों।